छात्रों, आज हम लोग सीखेंगे Oxford junior English grammar के exercise 2 का सॉल्यूशन करना। और जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे डायरेक्शन है, pick out the nouns in the following sentences, say whether they are proper, common, collective, material और एब्स्ट्रैक्ट। यानी कि निर्देश दिया हुआ है कि pick out the nouns, noun को चुने इन द फॉलोइंग सेंटेंस, यानी नीचे दिए गए वाक्यों में से, ठीक है। से वेदर और बताए, दे आर प्रॉपर, कि वे प्रॉपर है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, या कॉमन है, जातिवाचक संज्ञा है, या कलेक्टिव है, समूहवाचक संज्ञा है, या मटेरियल है, या द्रव्यवाचक संज्ञा है, या फिर अब्स्ट्रैक्ट है, या फिर भाववाचक संज्ञा है। तो पहला सेंटेंस आप देख रहे हैं, Sohan has a red car. तो इसमें नाउन कितने हैं, एक सोहन है और एक कार है। ये रेड नहीं है, ये विशेषण है, ठीक है, विशेषता बता रहा है। तो सोहन और कार, तो सोहन किसी व्यक्ति का नाम है और कार कोई वस्तु का नाम है। तो सोहन क्या हो गया, प्रॉपर नाउन, और कार हो गया कॉमन नाउन। यहाँ पे लिखेंगे हम पहले सोहन, क्या लिखेंगे, सोहन, ये नाउन है, एक सोहन है और एक कार है। सोहन, तो सोहन क्या है, प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन। और दूसरा है कार, तो कार कौन सा नाउन है, ये है कॉमन नाउन, कॉमन नाउन। ये हो गया पहला का। दूसरा देखिए, चिल्ड्रेन ड्रिंक मिल्क, चिल्ड्रेन यानी बच्चे, तो बच्चे ये है कॉमन नाउन, ठीक है। और ड्रिंक पीता है, इसको छोड़िए, ये मिल्क, दो है इसमें नाउन, एक चिल्ड्रेन दूसरा मिल्क। तो चिल्ड्रेन क्या है, ये कॉमन नाउन है। लिखिए यहाँ पे चिल्ड्रेन, चिल्ड्रेन कॉमन नाउन। और दूसरा मिल्क, मिल्क ये द्रव्य पदार्थ है, तो ये है द्रव्य पदार्थ क्या होता है, material noun, material noun. My brother is the captain of the team, यानी मेरा भाई जो है इस टीम का कप्तान है, ठीक है। तो माय ब्रदर, ब्रदर ये ब्रदर जो है कॉमन नाउन है, क्या है यहाँ पे ब्रदर, और कैप्टन भी कॉमन नाउन है, तो दो ले लेते हैं यहाँ पे, क्या लिखते हैं ब्रदर, पहला लिखते हैं ब्रदर, ब्रदर और ये कैप्टन, ये दोनों क्या है कॉमन नाउन, ये दोनों कॉमन नाउन है। और टीम, ये जो है टीम कलेक्टिव नाउन है, समूह है, एक समूह का नाम है, ठीक है, team collective noun, collective noun, team जो है कलेक्टिव नाउन है। Patna is the capital of Bihar, अर्थात पटना बिहार की राजधानी है। तो पटना एक खास जगह का नाम है, प्लस बिहार भी एक खास जगह का नाम है, तो पटना और बिहार दोनों प्रॉपर नाउन है। और ये कैपिटल कोई खास जगह का नाम नहीं है, कैपिटल है, ये कॉमन नाउन है। लिखिए यहाँ पे लिखिए पटना, क्या लिखिए पटना, और एक है बिहार, ये दोनों हैं प्रॉपर नाउन, ये दोनों प्रॉपर नाउन है। और आगे देखिए, आगे क्या है, ये जो है कैपिटल, क्या है कैपिटल, तो कैपिटल है कॉमन नाउन, जातिवाचक संज्ञा, ठीक है।
The cat has two eyes. Cat ये कोई खास नाम नहीं है, कैट है, पूरी जाति का बोध है, तो ये कॉमन नाउन है कैट, ठीक है। और आइज ये शरीर के अंग का नाम है, तो शरीर के जितने भी अंग का नाम है वो भी कॉमन नाउन है, दोनों कॉमन नाउन है। लिखिए यहाँ पे ये दोनों नाउन है यहाँ पे और कॉमन नाउन है। कैट पहला हो गया कैट और दूसरा हो गया आइज, दोनों क्या है, common noun. Gandhi ji was a great leader of India. Gandhi ji जो है इंडिया के महान नेता थे, ठीक है। तो गांधी जी यहाँ पे प्रॉपर नाउन हो गया और वाज अ ग्रेट, ग्रेट नहीं होगा, लीडर, लीडर नाउन है, ये कॉमन नाउन है। और इंडिया ये भी जो है खास जगह का नाम है, ये प्रॉपर नाउन है। तो गांधी जी और इंडिया दोनों प्रॉपर नाउन है। लिखिए गांधी जी और इंडिया दोनों लिखिए, ये क्या है, प्रॉपर नाउन, प्रॉपर नाउन। और दूसरा आ गया लीडर, नेता, तो ये है कॉमन नाउन, कॉमन नाउन। आगे देखिए, the Ganges is a holy river. Ganga एक पवित्र नदी है, तो यहाँ पे गंगा, एक गंगा जो है नदी का नाम है, खास नाम है, तो ये प्रॉपर नाउन है। और रिवर, रिवर कोई खास नाम नहीं है, पूरी जाति का बोध है, तो ये कॉमन नाउन है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखिए गंगेज, गंगेज क्या है, प्रॉपर नाउन, प्रॉपर नाउन। और दूसरा है रिवर, रिवर, तो रिवर क्या है, common noun. There is a cap on his head, यानी एक टोपी उसके सर पे है। तो देखिए यहाँ पे कैप और हेड दोनों जो है नाउन है, फिर कौन सा नाउन है, तो कैप और हेड दोनों जो है कॉमन नाउन है, ठीक है। यहाँ पे लिखिए कैप क्या है इसमें, पहला कैप है और दूसरा हेड है, हेड, और दोनों जो है कॉमन नाउन है, जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है। Gold silver and money can not buy honesty, यानी सोना चांदी और पैसा ईमानदारी से नहीं खरीदा जा सकता। तो यहाँ पे गोल्ड और सिल्वर दोनों जो है मटेरियल नाउन है, इसे हम गिन नहीं सकते, ये जो है द्रव्य पदार्थ का बोध है, इसे हम काउंट नहीं कर सकते, ठीक है, ये मटेरियल नाउन है। और ये जो है मनी, मनी को आप अनकाउंटेबल नाउन कह सकते हैं, ऐसे लोग अब्स्ट्रैक्ट नाउन भी कहते हैं, तो आप इसे अब्स्ट्रैक्ट नाउन भी कह सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक ऑनेस्टी है, ये तो अब्स्ट्रैक्ट नाउन है। तो यहाँ पे लिखिए गोल्ड सिल्वर, क्या लिखिए, पहला लिखिए गोल्ड, गोल्ड और सिल्वर, सिल्वर, ये दोनों क्या है, मटेरियल नाउन है, ये दोनों मटेरियल नाउन है, मटेरियल नाउन है ये दोनों। क्या है? ये दोनों मटेरियल नाउन है। अब देखिए ये मनी और ऑनेस्टी दोनों को आप अब्स्ट्रैक्ट नाउन लिख सकते हैं, लेकिन उचित रहेगा कि मनी को आप अनकाउंटेबल नाउन पढ़िए। तो यहाँ पे लिखिए मनी और क्या है? ऑनेस्टी। ऑनेस्टी दोनों क्या है? Abstract noun, abstract noun. The teacher taught me physics and chemistry, यानी कि शिक्षक ने हमें केमिस्ट्री और फिजिक्स पढ़ाया, ठीक है। तो यहाँ पे टीचर जो है कॉमन नाउन है और फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है ये है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। लिखिए यहाँ पे टीचर, पहले लिखिए टीचर, टीचर क्या है? कॉमन नाउन है। और फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है, फिजिक्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री लिखिए, ये दोनों क्या है? ये दोनों है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ये दोनों क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ये दोनों एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। Monday is the first day of the week, यानी सप्ताह का जो है पहला दिन मंडे है। तो मंडे यहाँ दिन का खास नाम है, तो ये प्रॉपर नाउन है। मंडे लिखिए, मंडे ये प्रॉपर नाउन है और ये प्रॉपर नाउन लिखिए। और देखिए डे यानी दिन, कोई खास दिन नहीं है, डे है यानी कोई भी दिन हो सकता है, तो ये डे जो है कॉमन नाउन है। डे क्या है? कॉमन नाउन। और वीक जो है ये जो है ग्रुप है, यानी सात दिनों का एक सप्ताह होता है, तो इसे आप कलेक्टिव नाउन कह सकते हैं। लिखिए यहाँ पे वीक को कलेक्टिव नाउन। आगे देखिए, he has been a good singer since his childhood. He ये तो नाउन नहीं है, यहाँ पे नाउन है सिंगर और प्लस चाइल्डहुड, तो सिंगर जो है कॉमन नाउन है। सिंगर लिखिए कॉमन नाउन, सिंगर क्या है? कॉमन नाउन, और चाइल्डहुड है एब्स्ट्रैक्ट नाउन, बचपन होता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, चाइल्डहुड एब्स्ट्रैक्ट नाउन। आगे कुछ फ्रेंडशिप इज अ बून, यानी दोस्ती एक वरदान है। दोस्ती, ये देखिए दोस्ती, ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है और बून वरदान, ये भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, दोनों एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। लिखिए फ्रेंडशिप और बून दोनों लिखिए, दोनों क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन।
Without health there is no happiness, यानी बिना स्वास्थ्य के खुशी नहीं है। तो विदाउट को छोड़िए, ये नाउन नहीं, हेल्थ ये नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, और ये हैप्पीनेस दोनों एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। लिखिए हेल्थ, पहले लिखिए हेल्थ, हेल्थ और ये हैप्पीनेस दोनों क्या है, abstract noun. He gave me a bunch of grapes, यानी उसने हमें एक अंगूर का गुच्छा दिया। तो बंच यानी गुच्छा है, ये समूह है, तो ये जो है कलेक्टिव नाउन है, और ग्रेप्स अंगूर है, तो ये क्या है, कॉमन नाउन। लिखिए यहाँ पे बंच, ये क्या है, कलेक्टिव नाउन, कलेक्टिव नाउन, और ग्रेप्स, ग्रेप्स ये जो है कॉमन नाउन है। Ram eats bread, mangoes and sugar. Ram ने क्या खाया, रोटी खाया, आम खाया और चीनी खाया ना। राम रोटी, आम और चीनी खाया। तो यहाँ पे ब्रेड ये कॉमन नाउन है, मैंगोज ये भी जो है कॉमन नाउन है, और शुगर जो है मटेरियल नाउन है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखिए ब्रेड, पहला लिखिए ब्रेड, और ये भी एक नाउन है राम, तो पहले राम ही लिखिए, राम। राम क्या है, प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन, ये राम हो गया प्रॉपर नाउन। और ब्रेड लिखिए, bread, B R E A D, bread और मैंगोज, ये दोनों है कॉमन नाउन, कॉमन नाउन। और शुगर, शुगर क्या है, शुगर है मटेरियल नाउन, ठीक है, ये हो गया। The ring is made of silver, ring, ये रिंग यानी अंगूठी, ये कॉमन नाउन है, और सिल्वर जो है मटेरियल नाउन है। लिखिए पहले रिंग, रिंग कॉमन नाउन, और सिल्वर यानी चांदी material noun. There is a crowd on the road, यानी रोड पे भीड़ है। तो यहाँ पे नाउन कौन कौन है, एक तो क्राउड है भीड़, ये जो है नाउन है, और रोड भी नाउन है। तो क्राउड जो है वो है कलेक्टिव नाउन, एक समूहवाचक संज्ञा है, और रोड है कॉमन नाउन। यहाँ पे लिखिए क्राउड, ये क्या है, कलेक्टिव नाउन है, कलेक्टिव नाउन। और ये रोड क्या है, रोड है कॉमन नाउन।
I have love for my friends, यानी मुझे दोस्तों के लिए प्यार है। तो यहाँ पे देखिए नाउन कौन कौन है, नाउन है एक है लव और दूसरा फ्रेंड्स। तो लव जो है एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, लव लिखिए यहाँ पे, लव क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है लव। और फ्रेंड्स कौन सा नाउन है, तो फ्रेंड्स है कॉमन नाउन। फ्रेंड्स क्या है, common noun. The juice has no sweetness, यानी जूस जो है मीठा नहीं है। तो यहाँ पे जूस ये जो है मटेरियल नाउन है और स्वीटनेस क्या है, ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। ठीक है, यहाँ पे पहले लिखे juice, J U I C E, juice क्या है, ये मटेरियल नाउन है, मटेरियल नाउन। और ये स्वीटनेस क्या है, स्वीटनेस है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। स्वीटनेस क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन।